प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी बहुत अच्छे होंगे। चलिए बच्चों, आज हम सभी सॉल्व करते हैं विषय हिंदी की वर्कशीट, कक्षा चौथी की हम यहाँ बात कर रहे हैं। सप्ताह है तीसरा। उपविषय बच्चों, विपरीतार्थक शब्द। विपरीतार्थक शब्द क्या होते हैं बच्चों? उल्टा या विपरीत अर्थ बताने वाले शब्दों को विलोम शब्द या विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। जैसे कि बच्चों, बड़े का छोटा, गलत का सही, गरम का ठंडा, इस तरह से जो विपरीत अर्थ बताते हैं उनको हम बोलते हैं विपरीतार्थक शब्द या विलोम शब्द। प्रश्न पहला, विपरीत अर्थ वाले शब्द बताओ व उन्हें कॉपी में लिखो। कठिन का विपरीत अर्थक शब्द क्या होगा बच्चों? कठिन, सरल, अमीर, गरीब, असली, नकली, नया, पुराना, गलत, सही, सवाल, जवाब। ठीक है बच्चों, आया सभी को समझ में? प्रश्न दूसरा, चित्र देखकर विलोम शब्दों को कॉपी में लिखें। चलिए बच्चों देखते हैं। ये है हमारा दिन और ये है रात, ये है हंसना, ये हुआ रोना, ये है मोटा, ये है पतला, ये है बंद और ये है खुला। ठीक है, चलिए बच्चों अगला देखते हैं प्रश्न तीन। सही शब्द सोचकर रिक्त स्थान भरो व अपनी कॉपी में लिखो। सूरज पूर्व में उदय होता है और पश्चिम में अस्त होता है। चाँद एक है और तारे अनेक। ठीक है, चुन्नू का उत्तर सही है जबकि मुन्नू का उत्तर गलत है। मीना अपनी बाएँ हाथ उठाओ और राजू तुम अपना दायां हाथ उठाओ। बर्फ ठंडी है और आग गर्म है। ठीक है बच्चों, सभी को समझ में आया कि यहाँ हमने किस तरह से सही शब्द लिखे। प्रश्न चार, दिए गए शब्द जाल में से विलोम शब्द ढूंढकर अपनी कॉपी में लिखो। चलिए अमीर, अमीर का क्या होगा बच्चों? गरीब। ठीक है, गरीब, आसमान, धरती, साफ, गंदा, पुराना, नया। पुराने का होगा नया। आलसी, आलसी का क्या होगा? तो बच्चों आलसी का होगा मेहनती। ठीक है, मेहनती। अंधेरे का होगा उजाला, उजाला, उजाला। आया सभी को समझ में? चलिए बच्चों, अगला प्रश्न, अपने परिवार के सदस्यों के साथ मिलकर वीडियो में आए विलोम शब्दों को पर्ची में लिखकर आपस में विलोम शब्द पूछने का खेल खेलिए। देखिए बच्चों, आप सभी को क्या करना है, आप सभी को अपने फैमिली में सबके साथ बैठना है और आप सभी को बच्चों जो वीडियो में आपको विलोम शब्द दिखाए गए हैं वो लिखने हैं और आप सभी को पूछना है आपस में कि अमीर का विलोम क्या होगा, आसमान का विलोम क्या होगा, साफ का, अंधेरे का, इस तरह से। ओके, ठीक है। अब देखिए बच्चों, महावीर जयंती। अध्यापक बच्चों को महावीर जयंती पर्व के बारे में मौखिक संदेश द्वारा निम्नलिखित जानकारी देंगे। देखिए बच्चों, आप सभी को पता होना चाहिए बच्चों कि महावीर जयंती जैन धर्म का सबसे प्रमुख पर्व है। ठीक है, ये पर्व जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थ का तीर्थंकर महावीर स्वामी के जन्म कल्याणक के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। तो देखिए बच्चों, आप सभी को पता होना चाहिए महावीर जयंती जैन धर्म का सबसे प्रमुख त्यौहार होता है और ये जैन धर्म इसको मनाते हैं। ये पर्व बच्चों चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी के जन्म के कल्याणक के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। तो आपसे कभी कोई पूछे कि क्यों क्यों मनाया जाता है महावीर जयंती, तो आप लोगों को ये बताना है कि इस दिन चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी जी के जन्म हुआ था। ठीक है बच्चों, आया सभी को समझ में? अगला है बच्चों, छात्रों को प्रतिदिन सुलेख लिखने के लिए प्रेरित करें। कुछ पंक्तियों व शब्द उदाहरण के लिए अवश्य दीजिए। छात्र पाठ्य पुस्तक को पढ़े हुए कठिन शब्दों के अभ्यास करें। तो देखिए बच्चों, आप सभी को क्या करना है, आपको एक पन्ना सुलेख का रोज करना है। ठीक है, तो आपको सुलेख में क्या लिखना होगा, महावीर जयंती जैन धर्म का सबसे सबसे प्रमुख पर्व है। ठीक है बच्चों, देखिए बच्चों, आप सभी को अपनी जो कॉपी है उसमें एक पन्ना रोज़ का सुलेख करना है। ठीक है, जब भी आपको हिंदी की वर्कशीट जाए, दी जाएगी तो वर्कशीट के साथ साथ आपको सुलेख करना है और आपको अपने पाठ्यपुस्तक का पाठ पढ़ना है और उसमें कठिन शब्दों को आपको उनका अभ्यास करना है। तो बच्चों देखिए, आज के लिए जो सुलेख दी गई है वो है महावीर जयंती जैन धर्म का सबसे प्रमुख त्योहार पर्व है। तो इसे आपको सुलेख में लिखना है इस पंक्ति को। ठीक है बच्चों, सभी को समझ में आया? आप बच्चों देखिए, सभी वीडियो को ध्यान से देखिए, समझिए और अपनी वर्कशीट को पूरी कीजिए। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा कि वर्कशीट में क्या प्रश्न दिए गए हैं, किस तरह से हमें उसे सॉल्व करने हैं। बच्चों आप सभी को अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। और साथ ही साथ बच्चों, जिन्होंने मेरे चैनल Jareda online classes को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वो जल्दी से रेड बेल आइकन दबा करके मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू बच्चों, हैव अ नाइस डे.